Hi guys, welcome to creating wealth. तो आज हम बात करेंगे फाइनेंस सेक्टर से एक स्टॉक के बारे में और जानेंगे कि कंपनी किन प्रोडक्ट्स में जो है डील करती है, कंपनी के आगे क्या Future plans हैं और उसको देखते हुए स्टॉक का क्या Target हो सकता है। तो कंपनी का नाम है Mahindra and Mahindra Financial Services Limited. और महिंद्रा एंड महिंद्रा की अगर बात करें फाइनेंस सेक्टर के अंदर टॉप क्लास कंपनी है अगर बात करी जाए तो, और बिजनेस मॉडल अगर देखा जाए तो ठीक ठाक बिजनेस मॉडल है इनका। की बिजनेस एरिया की अगर बात करें कंपनी के तो की बिजनेस एरिया इनका जो है, एक तो सबसे बड़ी बात क्या है, ब्रांड वैल्यू बहुत अच्छी है महिंद्रा की अगर बात करें तो। और ऑटो सेक्टर के अंदर, आईटी सेक्टर के अंदर ये कंपनी जो है घुसी हुई है। और अगर बात करें फाइनेंशियल सर्विसेज के अंदर भी जो है ये कंपनी घुसी हुई है। और अगर बात करेंगे तो one of the India leading NBFC company है। और इनका जो फोकस जो रहता है वो रहता है rural and semi urban sector के अंदर। तो rural and semi under semi urban sector को जो है कंपनी जो है डील करती है, सर्विसेज जो है प्रोवाइड कराती है। प्राइमरली बिजनेस की अगर बात करें तो कहीं ना कहीं कंपनी जो है फाइनेंसिंग परचेस जो है करती है new and pre owned auto and utility vehicles जो होते हैं, जैसे कि tractors, cars, commercial vehicles, construction equipment and SME financing भी जो है कंपनी करती है। अब बात करें कि इनका जो बिजनेस है और आगे किस तरीके से जो है इनका बिजनेस फैला हुआ है, क्या इनके जो है बिजनेस की स्ट्रेटजीज हैं, उनकी अगर बात करें तो ये अपने बिजनेस को जो है ग्रो कर रहे हैं rural and semi urban market के अंदर, प्रोवाइड करा रहे हैं financing, investment and insurance solution, expand कर रहे हैं अपनी ब्रांच नेटवर्क को, और साथ ही साथ डाइवर्सी प्रोडक्ट प्रोडक्ट जो है पोर्टफोलियो है इनका, नर्चर कर रहे हैं new businesses digital financing and leasing के जो है क्षेत्र के अंदर। एंड uh, साथ ही साथ uh, अगर बात करें तो अपने जो है effective use of technology to improve productivity, उसका भी जो है यूज कर रहे हैं। एक्सटेंसिव ब्रांच नेटवर्क है कंपनी के पास में all over the India, central, east, north, south, west, जहां कहीं भी आप जो है चले जाओ, बहुत ही अच्छा खासा जो है इनका ब्रांच नेटवर्क मौजूद है। डाइवर्सिफाइड प्रोडक्ट पोर्टफोलियो, तो सबसे पहले देखेंगे तो व्हीकल फाइनेंसिंग के अंदर आप आ जाओ। व्हीकल फाइनेंसिंग में अगर आप देखेंगे तो auto and utilities vehicles, tractors, cars, commercial vehicles and construction equipment, सबके लिए जो है फाइनेंस कर रही है कंपनी। प्री ओन्ड व्हीकल्स का भी जो है फाइनेंसिंग करती है, एसएमई फाइनेंसिंग में भी है, project finance, equipment finance, working capital finance, personal loan भी जो है कंपनी प्रोवाइड कराती है, जिसमें children education loan, medical treatment, working capital, weddings और काफी तरीके के जो है इनके पास पर्सनल लोन के जो है प्रोडक्ट मौजूद है। म्यूचुअल फंड डिस्ट्रीब्यूशन, खुद का जो है असेट म्यूचुअल फंड इनका जो है असेट मैनेजमेंट जो है मौजूद है। एंड uh, साथ ही साथ अगर बात करें तो इंश्योरेंस ब्रोकिंग के अंदर भी जो है कंपनी है, हाउसिंग फाइनेंस के अंदर भी मौजूद है, म्यूचुअल फंड एंड एएमसी।
तो कंपनी का अगर बात करें, ये बिजनेस मॉडल जो है, हालाँकि इसमें कोई ऐसा बिजनेस नहीं है इनका कि जो बहुत ही मतलब अलग हो। कहीं ना कहीं जो है हर बिजनेस के अंदर तगड़े कॉम्पिटिटर जो है मार्केट के अंदर बैठे हैं। आप महिंद्रा से अगर कॉम्पिटिटर अगर बात करेंगे कॉम्पिटिटर्स की तो बजाज फाइनेंस आप देख सकते हैं, एंड uh, साथ के साथ अगर बात करें H D F C, I C I C I और भी जो है तगड़े जो है एक मार्केट के अंदर कॉम्पिटिटर्स बैठे हुए हैं। लेकिन बिजनेस ठीक ठाक है, कंपनी का नाम है, कंपनी की धाक है काफी बिजनेसेस के अंदर। और एक मुझे लगता है कि आने वाले टाइम में ये बिजनेस इनका जो है और रिवाइव करता हुआ दिखेगा और कहीं ना कहीं जो है एक बेहतर परफॉर्मेंस आने वाले टाइम में आप देखेंगे कि इनके इस बिजनेस से जो है देखने को मिलनी चाहिए। जिस तरीके से जो है इनके फाइनेंसिंग के बिजनेसेस हैं, लोन्स के बिजनेसेस हैं, एंड ब्रोकिंग हाउसेस के अगर इंश्योरेंस ब्रोकिंग की अगर बात कर लें या म्यूचुअल फंड का जो बिजनेस है, तो ये कहीं ना कहीं बिजनेस इनके जो है एक अच्छे खासे बिजनेस है। हालाँकि म्यूचुअल फंड के बिजनेस में ठीक है, बहुत कम लोग जो है पैसा मुझे लग रहा है इसमें जो है लगा रहे होंगे, क्योंकि इनका जो है अगर बात करें म्यूचुअल फंड के बिजनेस में खासकर तो लोग जो है सबसे ज्यादा जो सूट जो करता है, जो चॉइस जो करते हैं उसमें एच डी एफ सी ले लो, Birla Sun Life, I C I C I, Nippon India, L N T finance holding and अगर बात करें तो एक्सिस बैंक है। तो ऐसे जो म्यूचुअल फंड है, टाटा कैपिटल है, तो उन म्यूचुअल फंड्स के संग जो है लोग ज़्यादा जो है जाते हैं, उनमें जो है ज़्यादा D S P black rock है। तो हालाँकि इनका भी जो है ये सेक्टर, जिस सेक्टर के अंदर जो है ये कंपनी काम कर रही है, जिस तरीके का इनका नेम है, जिस तरीके की इनका जो है फेम है, कहीं ना कहीं जो है ये भी आगे जो है जीत बोलते हुए नजर आ सकते हैं, जिस तरीके का इनका जो है काम है और जिस तरीके की इनकी जो है परफॉर्मेंस आने वाले टाइम में देखने को मिल सकती है इनके बिजनेस से। तो बिजनेस आपको जो है समझ में आ गया होगा और जिस तरीके से इनकी जो है वैल्यू है और महिंद्रा ग्रुप की, वो तो काबिल तारीफ है, लाजवाब है, उसमें तो कहीं कोई कहने सुनने की कोई बात है ही नहीं। अब बात कर लें कि किस तरीके के जो है इनके फंडामेंटल्स है बेसिकली। तो फंडामेंटल्स भी अगर आप देखेंगे तो ठीक ठाक फंडामेंटल्स है, मिड कैप कंपनी है, पॉइंट फाइव एट की डिविडेंड यील्ड है, दो की फेस वैल्यू है। और साथ ही साथ एक बार देख लेते हैं कि किस तरीके से डिविडेंड ट्रैक रिकॉर्ड है इनका। रेगुलर डिविडेंड जो है कंपनी दे रही है, बोनस हालाँकि नहीं दिया है अभी तक। रेवेन्यू साल दर साल साल दर साल आपको ग्रोथ देखने को मिलेगी रेवेन्यू के अंदर। प्रॉफिटेबिलिटी में जरूर जो है 2020-2021 में कच्चा हो गया है, लेकिन 17, 18, 19 आप देखोगे जबरदस्त जो है प्रॉफिटेबिलिटी रही है। डेप्ट देखोगे तो ठीक ठीक धीरे धीरे करके जो है कंपनी डेप्ट भी जो है कम करने की कोशिश कर रही है, उसकी तरफ भी जो है जा रही है। और क्वार्टर क्वार्टर रेवेन्यू देखोगे तो ठीक ठाक जो है एक कांस्टेंट रेवेन्यू तो आता हुआ दिख ही रहा है कम से कम। और जून वाला क्वार्टर जरूर जो है लॉस में गया है, दिसंबर वाला और जून वाला क्वार्टर, लेकिन सितंबर दिसंबर में देखेंगे तो फिर दोबारा से जो है अपसाइड देखने को मिल रही है।
करीब करीब प्रॉफिटेबिलिटी देखेंगे तो 2000 करोड़ के आसपास की प्रॉफिटेबिलिटी आ चुकी है दो क्वार्टर के अंदर ही, और ये ठीक ठाक जो है प्रॉफिटेबिलिटी में जो है कंपनी दोबारा लौटती हुई दिख रही है। अब 2000 करोड़ में से हालांकि 1600 करोड़ का तो लॉस उसने जो है जून वाले क्वार्टर में कर ही दिया है, तो अब ज्यादा प्रॉफिट नहीं है, करीब करीब 400 करोड़ का जो है प्रॉफिट रह गया है इसके मुकाबले तो देखेंगे तो। अब ये वाला क्वार्टर कैसा जाने वाला है ये देखने वाली बात है, लेकिन उसी हिसाब से Price भी जो है, स्टॉक का Price भी वहीं की वहीं जो है मिल रहा है आपको। यहाँ पे शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करेंगे, ठीक ठाक जो है शेयर होल्डिंग पैटर्न इसका बना हुआ है। एफआईआई की अगर बात करें तो इन्होंने जरूर जो है पैसा जो है जो है स्टॉक जो है स्टेक जो है अपनी कम की है। डीआईआई ने भी जो है हल्की फुल्की स्टेक जो है कम की है, लेकिन एक ठीक ठाक स्टेक जो है बनी हुई है एफआईआई डीआईआई की। महिंद्रा महिंद्रा ग्रुप की इसमें करीब 52% की होल्डिंग है। और यहाँ पे एलआईसी का भी जो है एक अच्छा खासा स्टेक लगा हुआ, करीब 6% के आसपास का एलआईसी ने जो है ले रखा है। ICICI, Nippon, SBI, Kotak, HDFC, बड़े बड़े जो है नामी गिरामी म्यूचुअल फंड जो है इसके साथ में जुड़े हुए हैं कंपनी के साथ में। मेरे डीएस, डीएसपी, एक्सिस, अच्छा ग्रुप है, अच्छी क्वालिटी है। और ये ग्रुप ऐसे हैं कि आगे एक अच्छा काम करने की जो है कोशिश करते हैं, पैसा है, सब कुछ है, सरप्लस अच्छा है, और एक आगे प्रोजेक्ट जो है लाने की कोशिश करते हैं, नए प्रोडक्ट जो है मार्केट में उतारने की कोशिश करते हैं। तो इनके साथ में अगर आप बने भी हैं और अगर आप थोड़ा कहीं नेगेटिव भी हैं तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, कहीं ना कहीं जो है आपको जो आने वाले टाइम में बेहतर जो है रिटर्न देने की कोशिश कर सकते हैं, क्योंकि इनके अंदर इतनी जो है पावर है, ग्रुप बढ़िया है अगर बात करें तो। अब यहाँ पे अगर बात कर लें कि किस तरीके का जो है चार्ट पैटर्न है, तो फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो आप लाइक जरूर करिएगा। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर लें। फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनी है, अच्छा खासा प्रोडक्ट पोर्टफोलियो है और आगे ग्रोथ के चांसेस इस प्रोडक्ट पोर्टफोलियो में अच्छे खासे जो है देखने को मिल सकते हैं। चार्ट पैटर्न की अगर बात करें, चार्ट पैटर्न देखेंगे तो शानदार चार्ट पैटर्न था इसका, और 2018 से लेकिन जरूर जो है डाउनफॉल अच्छा खासा जो है देखने को मिल चुका है। अब यहाँ भी अगर देखेंगे तो 2021 में तो कुछ भी जो है इसने परफॉर्म करके नहीं दिखाया है, और पूरा का पूरा साल देखेंगे तो कंसोलिडेशन में जो है निकला है। अब बात कर लेते हैं तीन सौ पच्चीस रुपए का जो है इसका भाव था 2018 में, अब भगवान जाने वो तो अभी फिलहाल कब आएगा। लेकिन यहाँ पे अगर बात करें तो ये इस समय भी अगर देखेंगे तो 50% की रेजिस्टेंस से ही जो है डाउनफॉल इसमें जो है दोबारा से स्टार्ट हो गया है। मेरे हिसाब से अगर ये स्टॉक आपको थोड़ा और नीचे मिलता है, नीचे का मतलब ये है कि करीब करीब ये स्टॉक यहाँ इस वाले एरिया में अगर आपको जो है मिल जाता है, जो करीब एक सौ बीस रुपए, एक सौ पच्चीस रुपए के आसपास अगर ये आपको मिल जाता है, बिल्कुल बेझिझक जो है आप इस स्टॉक को जो है बाई कर सकते हो, क्योंकि इसमें जो है आने वाले फाइनेंस सेक्टर ऐसा, बैंकिंग सेक्टर को तो मैं नहीं कह रहा, लेकिन फाइनेंस सेक्टर में जरूर जो है आने वाले टाइम में आपको जो है बढ़ोतरी देखने को मिल सकती है, ग्रोथ जो है इसके अंदर आ सकती है। उसके हिसाब से लॉन्ग टर्म के लिए अगर आप इसमें अपनी बेट लगाना चाहते हैं, बढ़िया स्टॉक है फाइनेंस सेक्टर से, महिंद्रा एंड महिंद्रा की बात करी जाए तो। तो अपना एनालिसिस भी हालांकि एक बार आप जरूर कर लें, उसके बाद ही स्टॉक को बाई सेल या होल्ड करें। मेरे हिसाब से जो है श्योर शॉर्ट बाई है, जितना आपको जो है ये नीचे मिल सके उतना जो है आप इसको बाई करने की कोशिश करें, लेकिन अपनी स्ट्रेटजी रखो आप क्वार्टर ऑन क्वार्टर के हिसाब से, बहुत ज्यादा इसमें जो है राइट फिट बैठेगी। Thank you for watching this video.